हेलो एवरीवन, आज है 22 अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Ujjivan Small Finance Bank के बारे में। 53 रुपीस का ये शेयर है और देखा जाए तो आज ना ही कोई इतनी बड़ी तेज़ी है ना ही गिरावट है, लेकिन पिछले एक महीने का ग्राफ इंटरेस्टिंग है। 16% की तेज़ी है, 44 रुपीज़ से बेहतरीन रफ्तार आई थी, 56 पे गया था, 16% से भी ज़्यादा की तेज़ी दिखाई दी इसने। लेकिन उसके बाद अगर आप देखो तो धीरे धीरे करेक्शन आया है और पिछले तीन चार ट्रेडिंग सेशन से बहुत ही साइलेंटली ये आगे की तरफ जा रहा है। अगर आप देखोगे तो पिछले चार ट्रेडिंग सेशन में ये शेयर जो है वो मुश्किल से डेढ़ रुपया ऊपर बढ़ा है, बहुत ही साइलेंटली जा रहा है ऊपर की तरफ। हालांकि पहले गिरावट भी आई थी, इवन अगर आप एक साल का भी ग्राफ देख लो तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तेज़ी बनी थी और लंबे समय से अगर आप देखो तो 50 और 60 के बीच में ये झूले खा रहा है। बात करेंगे इसके बारे में भी वीडियो में, मर्जर को लेकर भी यहाँ पर बहुत कुछ होने वाला है। तो देखिए वीडियो को शुरू करो उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो एक साल में पैसा डबल करा ज़रूर है, हालांकि डबल से भी ज़्यादा इसने दिया था रिटर्न, सत्ताईस से साठ पे गया था, लेकिन उसके बाद का जो ग्राफ है वो लगातार यहाँ पर एक रेजिस्टेंस जो है वो साठ रुपये का ज़रूर रहा है। जब भी वहाँ पर पहुँचा है ये नीचे की तरफ आया है, फिर कोशिश करी, फिर गिरावट आई। और जहाँ तक बात करी जाए इसके वॉल्यूम्स को लेकर तो 78 79 लाख के आसपास के शेयर्स यहाँ पर ट्रेड होते नज़र आए आज यहाँ पर। और इसका जो ऑल टाइम हाई है वो 63 रुपीज़ का है, लो 13 के करीब का है, मार्केट कैप दस हज़ार करोड़ के आसपास का इसका देखने को मिल रहा है। इतना ही नहीं, इस बैंक को लेकर देखें तो बेचने की बात कोई भी नहीं कर रहा है। 50% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, 50% लोग कह रहे हैं होल्ड करो। यहाँ पर मेरा रवैया यहाँ पर बेचने का नहीं है, लेकिन खरीदारी का भी नहीं है, मेरा होल्ड करने का यहाँ पर अभी रवैया देखने को मिल रहा है। क्योंकि खरीदारी के मौके देखो, अगर चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जब ये गिर रहा था ना 50, मतलब 60 से गिर कर नीचे जब जा रहा था, 50 से भी जब गिर रहा था, मैंने कई सारे videos बनाए थे बीच बीच में जहां पर मैंने कहा था कि मुझे 45 से 50 रुपए का लेवल अच्छा लगता है, और वो गया भी था, अच्छे खासे मौके वहां पर बने भी थे खरीदारी के। अभी भी जहां तक बात आती है फ्रेश बाइंग को लेकर, मुझे लगता है कि एकदम से कोई सुधार नहीं आ रहा है। 45 से 50 रुपए का लेवल अभी भी मुझे अच्छा लग रहा है खरीदारी के लिहाज से। और जहां तक बात करें इनके नतीजे की, देखो रिजल्ट्स इस बार इंपॉर्टेंट है। हालांकि डेट सामने नहीं आई है कि नंबर्स कब आने वाले हैं, लेकिन उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्दी कोई डेट सामने आ जाए। और रिजल्ट्स इस बार इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि पिछले कुछ क्वार्टरों में ना इसने बहुत अच्छा परफॉर्म करा है, और यही वजह है कि नतीजे के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा। क्योंकि अगर आप डिविडेंड भी देखो तो इसने पिछले साल अच्छा खासा पे करा था, वो भी एक बार नहीं दो बार पे किया था डिविडेंड, और तब ये 25 से 27 रुपये का शेयर था। और अगर 27-30 रुपये का शेयर अगर आपको 75 पैसा और 50 पैसे का डिविडेंड पे करता है, मतलब साल का एक रुपये पच्चीस पैसे के आसपास अगर आपको डिविडेंड पे करता है, तो वो एक अच्छा डिविडेंड है, वो ख़राब नहीं है। और जहाँ तक बात करिए वैल्यूएशन को लेकर, तो देखिए इसका जो पी है वो आठ का है, अभी भी सस्ता है सेक्टर पी बीस के मुकाबले, और इसीलिए हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। फिनेंशियल्स अगर आप देखोगे इसके, तो फिनेंशियल्स में जैसे कि मैंने कहा कि पिछले कुछ क्वार्टर के नंबर वाकई में अच्छे रहे हैं। अगर आप देखो तो रेवेन्यू वाइज ये लगातार बढ़ा है। आप इनके रेवेन्यू हज़ार करोड़ के थे, ठीक है, जून में, फिर ग्यारह सौ हुए, फिर बारह सौ हुए, फिर तेरह सौ, फिर चौदह सौ, फिर पंद्रह सौ, फिर सोलह सौ, तो लगातार रेवेन्यू बढ़ रहा है। और प्रॉफिट भी देखो तो पिछले कुछ क्वार्टरों में प्रॉफिट भी इनका, हालांकि प्रॉफिट थोड़ा सा डिक्लाइन ज़रूर हुआ था, लास्ट क्वार्टर में तीन सौ करोड़ का ही प्रॉफिट था, कम इसलिए क्योंकि रेवेन्यू बढ़ा लेकिन प्रॉफिट नहीं बढ़ पाया। प्रॉफिट इससे मतलब इससे पहले सितंबर में तीन सौ सत्ताईस करोड़ का प्रॉफिट था, तो ये कम है उसके मुकाबले। लेकिन अगर आप देखोगे, ऑब्जर्व करोगे तो ये पहले लॉस मेकिंग था, ये दो हज़ार इक्कीस में देखो तो लॉस था, यहाँ पर बड़ा लॉस था, फिर लॉस धीरे धीरे कम हुआ, फिर प्रॉफिट धीरे धीरे बढ़ना शुरू हुआ और अभी क्वार्टरली तीन सौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट ये कर रहे हैं। इस बार के मार्च क्वार्टर के नंबर भी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं क्योंकि ये वो बैंक है जो तीन सौ करोड़ से भी ज़्यादा का क्वार्टरली प्रॉफिट कर रहे हैं। तो एक्सपेक्टेशन यही रहेगी कि यार देखो इससे तो ज़्यादा ही करना पड़ेगा इनको, करेंगे तो अच्छी बात होगी, नहीं करेंगे तो फिर वापस से दिक्कत हो सकती है। और जहाँ तक बात करी जाए शेयर होल्डिंग को लेकर तो देखो बहुत सारी नई शेयर होल्डिंग पैटर्न को रिगार्डिंग देखो तो seventy three point fifty two percent का स्टेक प्रमोटर के पास है, जो पहले सेवेंटी थ्री पॉइंट सिक्स था, मतलब थोड़ी सी बिकवाली प्रमोटर ने करी है। और सबसे बड़ी बिकवाली यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस कर रहे हैं। जहाँ तक बात करें म्यूचुअल फंड तो वन पॉइंट थर्टी फोर परसेंट से भाई साहब जीरो पॉइंट फिफ्टी एट पर आ गए, तो बहुत बड़ी क्वांटिटी बेची है, डबल से भी आधी से भी ज़्यादा क्वांटिटी म्यूचुअल फंड्स बेच चुके हैं ये। डोमेस्टिक ने भी बिकवाली करी, टू पॉइंट सिक्सटी फाइव से घटकर वन पॉइंट सेवेंटी फाइव पर आ गए, तो डोमेस्टिक ने भी बिकवाली करी। एफ आईज ने भी बिकवाली करी, थ्री पॉइंट सेवेंटी परसेंट से थ्री पॉइंट फोर्टी नाइन पर आ गए। तो इंस्टीट्यूशनल्स की तरफ से यहाँ पर भारी भरकम बिकवालियाँ देखने को मिल रही है। खरीदारी जिसने करी है वो रिटेल इन्वेस्टर और अदर पार्टीज़ है। जहाँ तक पहले एटीन पॉइंट सेवेंटी वन परसेंट था, आज भाई साहब वो बढ़ के आ चुका है ट्वेंटी पॉइंट सिक्सटी सेवन परसेंट। और ज़्यादातर जो क्वांटिटी है वो सिर्फ और सिर्फ रिटेल ने खरीदी है, क्योंकि अगर आप दिसंबर में रिटेल इन्वेस्टर की eleven point sixty five percent की होल्डिंग थी, आज वो बढ़ के थर्टीन पॉइंट फोर्टी एट पर आ चुकी है। ऑलमोस्ट दो परसेंट का स्टेक उन्होंने बढ़ाया है। तो प्रमोटर ने बेचा, म्यूचुअल फंड्स ने बेचा, डोमेस्टिक ने बेचा, एफ आईज ने बेचा, रिटेल ने खरीदा है यहाँ पर। अगर आने वाले टाइम में शेयर में गिरावट आएगी तो डेफिनेटली ये वही इन इंस्टीट्यूशंस भी होंगे जो बीच में खरीदारी करने के लिए भी आ जाएंगे, याद रखिएगा इसके बारे में। देखिए ओवरऑल अगर मैं बात करने जाऊँ Ujjivan Small Finance Bank को बारे में तो कहीं ना कहीं ये अच्छा बैंक ज़रूर है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि मैं प्रीफर करूँगा पैंतालीस से पचास रुपये का लेवल, और ये मैं तब भी कह रहा था जब ये गिर रहा था फिफ्टी एट रुपीज़ के लेवल से, तब काफ़ी लोग कह रहे थे कि भैया कभी नहीं जाएगा उस लेवल पर, लेकिन गया था वो। अभी मुझे लगता है कि जिनके पास है वो लॉन्ग टर्म के नज़रिए के साथ बने रह सकते हैं, लेकिन जहाँ तक बात आती है फ्रेश बाइंग की, मैं अभी भी अपने उसी स्टेटमेंट पर कायम हूँ कि मैं 45 से 50 रुपए के लेवल का वेट करना पसंद करूँगा। ये अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। उसके बाद उसके बाद क्वार्टरली नंबर जब आएंगे उसके ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा कि नंबर्स किस तरीके से आते हैं, अच्छे आते हैं बुरे आते हैं, उसके ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा। और दूसरी बात यहाँ पर यह भी है कि जब तक मर्जर कंप्लीट नहीं होता इनका, Ujjivan Small Finance Bank और उज्जीवन फाइनेंशियल सर्विस दोनों का बहुत जल्दी मर्जर होने वाला है, जब तक ये कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक मैं कोई बहुत बड़ी तेज़ी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर। क्योंकि देखो जब भी मर्जर का इवेंट होता है डेफिनेटली शेयर कंसोलिडेट करता ज़रूर है और ये चीज़ हम आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में देख रहे हैं, एचडीएफसी में भी देख रहे हैं और यहाँ पर उज्जीवन में भी यही चीज़ देखने को मिल रही है कि मर्जर का इवेंट भाई साहब कुछ टाइम के लिए इनको थोड़ा बहुत जख्म दे, देता ज़रूर है और मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्द से जल्द इनके मर्जर कंप्लीट हो जाए और उसके बाद कहीं ना कहीं यहाँ पर मौके बन सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इतना ही कहूँगा कि 45 से 50 रुपये का जो लेवल है वहाँ पर मुझे लगता है कि बाय ऑन डिप्स के जो मौके वो वहाँ से बनते हुए नज़र आ सकते हैं, तो उस लेवल पर आपकी नज़र होनी चाहिए। अगेन मैं कह दूँ कि ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Ujjivan Small Finance Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you. और लास्ट में अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और बैंकिंग शेयर के ऊपर भी वीडियो बनाऊं, कोई छोटा मोटा बैंक, अगर आप चाहते हैं कि मैं उसके ऊपर भी बात करूं तो कमेंट में उसका भी नाम लिखिएगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना ही जल्दी वीडियो आएगा। Thank you.